चुननी है मनजिर अब जिन्दगी मेरे पैसले मेरे होसले जाहे जैसे आजमाएं चितना भी उलजाए अपने रिष्टों में नादों में रस्मों के इस आंगन में मुझको तो अपने ही अस्तित्व कादा मन्था में चलते जाना है चलते जाना है अस्तित्व कादा मन्था में अस्तित्व कादा मन्था में अस्तित्व एक प्रेम काहानी में इससे पहले अपने घर जाओंगी अर्ष्णा की बहुत सारी यादे है माँ तु मेरे साथ नहीं रह सकते थे मानती हो लेकिन अभी और पेरेंस उनका एक बार भी ख्यानी आया तुम्हें एक पल के लिए भी सुचने की कोशिच नहीं की कि तुम पर क्या कुछ रही होगी यह सिट क्या जाता है यूर अने इसकेपिस पापा दो पाद छोड़ कर जा चूगे आप मामा को इस पार तु यकीन कर सकते हैं आप पर या नहीं वर यू सेइंग बटा यूर फाद इसकेपिस्ट वो एक बहुत ही एमोशनल और सेंसिटिव इंसान है और बिटा तुम क्या जानती हम दोनों के बारे में यून हालात के बारे में जिनके वज़े से पापा को घड़ चोड़ कर जाना बड़ा प्लीज बिटा इस सहरा कॉमेंट करके यूर दोन हो और जालम जालम इसकेपिस्ट अगे शीया थीज है शीया रही है शीया थीज है क्या किया ए मैने आश्तम आपनी जिम्मेदारियों इसे बागता ही रहा हो मेरे तुम्हें रास्ता को छोड़कर भाग गया फिर गुड़िया को तुम्हारे पर छोड़कर भाग गया खुदी देखो इस समय इस उमर में मेरे बाबाब को सबसे ज़्यादा ज़रूरत मेरी होगी मैं हून की पास नहीं जब मुझे कुछ मालूमी नहीं तो मुझे इस तरह बात करने का कोई हक नहीं जब दुआंशचाथ की इस धिरम सबक्ताथ जब अक्रेंशचाथ जब देख भी और करें और यहां क्या अश्ड़ क्या है प्रहें आद़ नहीं उत्ते हैं और जब तक आप वह रिज़िंस को सामने रख के अवाल्यवदशचाथ सही और गलत की जजमेंट पास करना ठीक नहीं होता गटा I understand, Mama ऐसी गलती दुबारा ना करूँ इसलिए I want to know everything क्या आप बताएंगे मुझे? मेरा मतलब है अगर आप चाहे तो it's completely up to you मैं बताउ में बताउ में बताउ में बताउ में तुमसे कोई बात चपाउ ऐसे कोई बात है ही नहीं और नहीं कोई बताई I'll tell you everything I'll tell you अबस सब Simran जल्दी लॉट आए उसकी बच्ची भी उसकी राह देख रहे है पकवान की दया से सब ठीक हो गया बशे Simran की जिंदगी ने भी कितनी करवटे लिये Nanu अरे Nanu आप आगए आप तो अपनी पेड़ पोदू के दिखभाल करने के ले ले गए थे ना और रात को वही रुखने माले थे अरे वह क्या है कि मैं इसलिए आगया कि तेरी दादी कहा मनने वाली थी दादू के हाथ में मेरा खाना वही भीजवा देती इसलिए मैंने कार चलो वही चलते हैं अपनी आउस्था के साथ खाना खालें तेंक्यू नानू वह तो अच्छा हुआ मैं अपनी फ्रेंड की आहना ही रुखी डेनर के लिए आप लोग मेरा इंजार कर रहे थे ना अच्छा दादी बहुत लगई है राइट सब देनर हाँ चल विता संधी जी आपकी हुम्योपैथिक दवा से मेरे घुटनों का दर्द बस चाराने भर रह गया चाराना? अच्छा चाराना का मतलब है कि घुटनों का जो दर्द है वो 25 परसंट रह गया यहाज कलके पच्चें भी ना मातुर सहाब अब तो हम आउट डेटिड हो गए हैं हमें तो अब हिंगलिश बोलनी चाहिए चल बेटा अच्छाँ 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 होगी क्यों? नानो को खाने के साथ चास बहुत अच्छी लगती है मुझे सब चलेगा तो मिनट में बन जाएगी चाहिए डिर्श रखाए रखाए दादी प्रिज़ में दनियापति डाला और नमक तो बिल्कुल मत डाला ऐसा कर तो खुदी बना ले अपने नानों के लिए चाहिए कमाल है आस्ता तो मेरी पसंद खूब जानती बिल्कुल सिम्रन और शगुना की तरह मेरा खायल रख रही है क्यों नहीं रखेगी बीटी है आपकी अवीज की उंडियां देखें तुमने बिल्कुल तुम्हारी उंडियों की तरह है लोग इन आटिस्टिक दखाओ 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 ज़रा इना क्या नहीं बताया तुमने इतने सालोगे बार तुम्हारे आट का खाणा खाया पुराने तन याद आगाए शोकना यहा थेंको साहब आपने अभी तक मुझे कुछ नहीं पताया क्या नहीं पताया तुम्हा आप तुनों के बारे में यह फर्स्टियू यहादी कैसे भी थी? इत वस अलव मारज़ नो? बताए ना? यहाद वस अलव मारज़ अब क्या बताय ना? तरह ना बताय ना कल कभी बात कर देंगे इस पारे ना? नाई, अब भी! आप लोगा ना ना? बताए ना? अवकी प्रेम कहानी? अब भी कहान से शुरू करना भी? शुरू से शुरू कीज़े पहले कामे ले थे? इत फर्स मीटिंग आफॉसमीटिंग उम्हुम्हुम्हूसपिल में एक लड़का था एक लड़का था प्सक्यूसब में एक उमार्ट लड़का बढ़ा था है जो हॉस्पिरल इसे दो उटाए तो, यह था लिए पिर उच्टाए से डिले कामरे लिए बिना टाए कुछ कुछ कुछ, कुछ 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 कुछ, कुछ कुछ दोच कुछ भी वाली आखिशक दोटीज जल्दी बिलेगा, दोटीज पाता है झाल शुक्त लुग्या जान्दानी जान्दानी यह वस्पता है मैं तुम्हारी मम्हा की फोटो कीची और मुझे बता नहीं था कि यही डॉक्टर सुमरन है यहाब भी डॉक्टर सुमरन सुमिलने आई क्या जलिए कही तो आप मंदिल एक हुई यही बैठी नाप खड़ी को यही बैठी यहाब आती हुए आप मिलीएं डॉक्टर सुमरन सार किन? नहीं मैं नहीं मिलां लेकिन सुना बहुत है उनके बारे में तुम्हारी ममा मेरी बेहन की डॉक्टर थी आननदी बुए वो नहीं रही बेटा जब मैंने जब पहली बार इनकी फोटो गीची तो मुझे इस बात का इसास ही नहीं तक यही डॉक्टर सुरन है बस फिर इसके बाद मैं इनसे मिलने के बहाने रूड़ा करता था कभी पूरा का पूरो हॉस्पिटल मैं फूलों से भर देता था कभी डाट खाता था कभी पूरा दिन पूरी रात हॉस्पिटल के बाहर बैठा रहता था था उनसे मिलने के लिए और फिर एक दिन मैंने हिम्मत की और तुम्हारी मामा से कहा कि मुझे मिलना है अबसे एज़ा ही हू मैं आपको को से प्रॉब्म तो नहीं नहीं नाचिले अब उसे शादी करेंगे वाट यह रिष्टा सबको नागवारा था लेकिन वो सिम्रन से उम्र में बहुत जोटा है दस साल पूरे दस साल जवानी का जोश है ना इसलिए हो रहे हैं बड़ी-बड़ी बाते दस साल के पर को जनरेशन गाप कहते हैं वाव दस साल आप दोनों को देखकर बिल्कुल नहीं लगता कि आप दोनों के बीच में दस साल का एच डिफरेंस एच डिफरेंस वेल आज ही कहता तुम मुझे काम्प्लिमेंट दे रही है क्यों अभी मुझे काम्प्लिमें मुझे काम्प्लिमें अगर अभी भी अपनी दाड़ी निकाल दू तो तुमारी मामा से जादा यंग लगूँगा इतना भी नहीं अभी नहीं सेरिस्टी दून्य थिंक सो लोगत में तो फिर आप अपनी दाड़ी शेफ क्यों नहीं कर लेते अरे नहीं बेटा अब कहां उमर नहीं रही उन सब चीजों के नो अब तो आपको दाड़ी शेफ करनी पड़ेगी हम देखना चाहते हैं कि आप कितने यंग लग सकते हैं है ना ममा मैं रेज लेकर आती हूं अरे सुनो बैठो जुप्चा भब अफे 21 साल के उमर हो गए ये लड़की की अभी तक बच्चों के तरह बिलकुल जित करती है बेबी या था बैटो ना काई को मस्ती करती है मेरे को सुनने देना बाई की लग स्टोरी ये सब तो मेरे को पड मालूम नहीं मैं ये लोग के स्टोरी में कभी आई है जब तुम बाई के पेट में थी है नब बाई अच्छा ममा आप लोगों ने शादी कैसे की शादी कैसे की सिंपलती शादी थी हमारे विसस अ कूर्ट माविज सिदान के पापा मानस ने अटेंड की थी और कोई नहीं आया था ना मेरे खर से ना इनकी आई सिम्रा माथूर तेक यू अभी मान्यू सक्षेना तो बी मालौफली वड़िए अब क्यों आई है पापा आपकी सिम्रान आपका आशिरवात लेने आई है सारे रिष्टे तोर दिये है आयम लॉस्ट माइ दॉटर इनका स्वाकत तो मैंने कल सुभह ही कर दिया था अपने कर में पहले घाब देती हो और फिर मराब लगाने की कोशिश भी करती हो ओ मैं तो भूली गई डॉक्तर हो ना मैसे इसनी पढ़ी लिखी हो तो मेरा फोटोग्राप पर बेटा ही क्यों पसंद आया तुम्हें आपका गुस्सा जायस है लेकिन आपसे किसी की कोशिश नहीं देगे जा रही है मैं भावी की जिगा होती ना तो एक पल नहीं बरदाश करती है ऐसा बरताब लो मेरे बरताब का मुझे ही ताना दिया जा रहा है अभी और मैं बहुत खुश थी बटर अभी के साथ रहकर मैंने जाना प्यार क्या होता है लेकिन भगवान शायद हमारे प्यार का इम्तिहान दे रहे थे अभी के मामी जी और बापजी ने उजे बहुमानने से इंकार कर दिया मेरी लाग पोशिशों के बापजी होता तुम्हारी बुआ अनन्दी के बुरे सपोर्ट के बापजू मैं हार गई अंका दिल नी जीत पाई मैं अभी क्या कह रहे तो? Simran, फैसला हो चुका है पर अभी जरा? Simran, प्लीज, फैसला हो चुका है तो हो चुका है आप हम लोग इस घर में नहीं रहेंगे, डाप फिट लेकिन कहें जिए जिए जो कुछ असर नहीं होगा आपकी आशिवात का एक मा का ते तोड़ा इसनी चाहो, कोई दुख नहीं मुझे तुम्हारे जाने का बहुत खुश्यों मैं आप आपकोई थोड़ा गुश्यों टुम तुम्हारे जाजिए ओट फिए जिए जिए डापकः तुम्हारे आपकोई एक लगा तुम्हारा जाए तिसक्राइब आत्या भलत माइब नहीं जिए जिएगी के शिएगा इस उमीद से कि अब सब पर ठीक हो जाएगा तुम्हारे पापा अपने काम में बिजी हो गया नहीं उचाहियां जो छुना चाहते थे तो ये बात है वही मैं सोचू आई कि मुझे फिल्म में इतना इट रिस्क्यू है क्योंकि सरीन खांदान में तो किसी का भी फिल्म से कोई नाता ने था नाओ एकन से दर इसन में ब्लट है रह पापा यू बैट माटे जब मुझे पता चला कि मैं प्रेगनिट हूँ तो एक अजीब सी खुशी का असास था हमारे प्यार की निशाने हमारा सांचा रूप बनकर तुम हमारी जिंदेगी में आने वाली थी अभी आम प्रेगनन्ट तुम पाप औ मैं मा बनने वाली हो भी I'm so happy Sumran, मैं ये बच्चा भी नहीं चाहता Sumran, you please about the child आपने मेरे ले ऐसा का पापा You didn't want me, your own child बच्चा Actually उस वाग आपके पापा बच्चा चाहते ही नहीं थे पापा, is it true? ममा चु कह रही है, क्या वो सच है? So, I was an unwanted child मेरे पैदा होने से पहले ही आप मार दिना चाहते थे मुझे मेरे आने की कोई खुशी भी नहीं थी ना आपको आप लोग मुझे चाहते ही नहीं थे इसलिए मेरे खुणे का कोई दुख भी नहीं वाओगा और ना ही अब मिल जाने की कोई खुशी You guys are just pretending Aasta Aasta Sia Sia, that was Papa's immediate reaction Aapke Papa's work इतने यंग थे, वो mentally ready नहीं थे So he wanted to abort me? Sia, why you sounding so shocked, बच्चा? ऐसा अक्सर होता है एक बाप के लिए अपने बच्चे को एकसेप्ट कर पाना बहुत मुश्किल होता है लेकिन हर बाप अपने बच्चों को मार तो नहीं देना चाहता ना? शायद इसलिए ममा, अपकभी साथ नहीं रह पाए इस दुनिया मैं आने से पहले ही मेरा नसीब लिखा जा चुका था पापा, आप मुझे चांदे ही नही थे, इसलिए हम कभी साथ नहीं रहे कैसी सजा दे दे आपने मुझे? Sia पापा, व्यू दो आप आप में? व्यू? Sia, अपको ब्हुत चाहा हम अपके चाहा है और वह आपके सारी जून्दगी का कर्स बन गई विरकल बन गई, बीटा वह प्ट्वर्स प्रेश नहीं पन गई अपके चाहा हॉँए मेरी इच्छा मेरा श्राप बन गई और मैं उसको जी रहा हूँ तक आज तक मैं उसी को तो जी रहा हूँ अकेला हूँ यहाँ पर इस जगे पर इस जगे पर पिटा यहाँ रह रहा हूँ मैं अकेला एकने सालों से कोई है नहीं आसपार से पिटा यह इश्राप ही तो है अर्फिया आसा जड़ातार इस मेरा नहीं अर्म लुटत को जा को जा करे चाल अर्फियों आसए नहीं नहीं तो है अर्फियों चोनल्ड़ द्टाए आसा को जाड़ा को जाल झाल झाल झाल